Hello and welcome to RLRS Network, मैं हूँ आपका दोस्त और आज की इस awesome वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि Excel के अंदर index plus double match कैसे यूज करते हैं, इसका एक बेहदी खुपसूरत सा लेकिन awesome example, so उसके लिए मैंने क्या क्या हुआ है, वही अपना example यूज किया है, जिसको मैंने अपनी last की दो वीडियो में यूज किया था, जहां पर मेरे जो दोस्त हैं, वो क्या है, salesman है, और वो क्या करते हैं, iPhone की selling करते हैं, तो मेरी company जो है, वो ये कहती है, कि अगर आप iPhone की 50 unit sale करते हो, तो राज को जो है, उस 50 unit का 45% commission दिया जाएगा, लेकिन अगर वही 50 unit, राहुल जी अगर sale क करते हैं, तो 35% इस तरीके से, वो कितने-कितने unit पर कितना-कितना commission पा सकते हैं, इसका एक छोटा सा data मैंने यहां पर बनाया हुआ है, अब इसके according यहां पर अगर आपके manager जी आ जाते हैं, या कोई भी superior आ जाता है, और वो आप से क्या आते हैं, कि भाई, जरा बताईए कि रवी ने अगर 50 units की selling की है, तो उसको कितना percent commission मिलना चाहिए, जरा आप यह मुझे जर्दी से बता दीजे, तो आप इन data के अंदर तो ढूड़ेंगे नहीं, obviously आपके पास इतना time तो होता नहीं, तो आप यहां पर क्या कर सकते हैं, index और match को combine करके जब आप use करेंगे, तो यह आपके लिए उस बड़े data set के अंदर से बड़ी ही आसानी से डूड़ कर लेकर आएगा, तो चलिए मैं type करता हूँ और सिखाता हूँ आपको यह खुबसूरत example, index, मुझे मांग रहा है array, array का मतलब already मैं बता चुका हूँ कि वो area जहां पर आपका answer रखा हुआ होता है, उसके बाद comma, row number पूछ रहा है, तो row number के अंदर आपके क्या लिखे हूँ है, units, तो मैं units के लिए करता हूँ match, अब match के लिए मैं से क्या मांग रहा है, match किसको करना है आपको, इसको unit को, तो unit को मैंने अलग से specify कर रखा है, comma, किनके बीच में से डूड़ना है, तो मैं क्या column number, यानि कि किस particular persons के आप calculation करना चाहरे है, तो मैं उसके लिए दुबारा match लगाता हूँ, और मुझे किसके लिए calculate करना है, रवी के लिए, अब रवी कहां पर है, ये मुझे बताना पड़ेगा, तो मैंने select कर लिया, ये area, comma, exact match के लिए मैंने use किया, 0, देख रहे हैं, यह यहां पर मैंने 2 match use किया हुआ है, ताकि यह मेरे लिए आसानी से answer लेकर आ सके, और मैं enter करता हूँ, तो यह क्या करेगा, बता देगा आपको, कि आप अगर यहां पर salesman रवी select करते हैं, और units यह आप 50 select करते हैं, तो उसके लिए यह क्या बता देगा, आपको 17% आपका commission आय यह देखिए, मैं जड़ा unit change करके देखता हूँ, मैं करता हूँ 200, यह देखिए, अगर पूजा 200 units अगर आईफोन के sale करते हो, तो उसको 31% commission मिलना चाहिए, 200, यह देखिए, मिल रहा है, अगर मैं आप पर वर्षा को करतेता हूँ, वर्षा अगर 200 units अगर sale करते हो, तो उस आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि Excel के अंदर index plus double match हम कैसे use करते हैं, next वीडियो में मैं आपको VLOOKUP को match formula के साथ use करना सिखा हूँगा, जी यहां, बड़ा ही खुब सूरत होगा वो वीडियो, तब तक के लिए, goodbye.